किसानों ने खुद के उत्पादनों से अपना नाम रोशन किया है मेनध ही पुणजी मानकर खुद के पसीने से ठोमरे परिवार ने खामगाव में शरीफा की खेती करके खुद का ब्रैंड तयार किया है गुणवत्ता, प्रयोक, मार्केटिंग का ज्यान यह सबी का मिलाप करके उन्होंने शोलापूर जिले में आदर्श निर्माण किया है बार्शी के खामगाव में उनका फार्म हाउस अब तो किसानों के लिए प्रयोक शाला का कक्ष बन गया है नए नए प्रयोक करके ठोम्रे भायों ने शरीफा में बार्शी का नाम साथ समंदर पार ले गये है उनके शरीफा आकरशक तो है ही और वजन में एक एक किलो के एक आते है उनका यह प्रयोक निशित रूप से प्रशों सनिया है देखो ठोम्रे का शरीफा का खेद कर दो कर दो कर दो कर दो पर दो कर दो क्योंकिंट जो ढआ कर दो झाल झाल शोलापुर जिले में बार्शी से सिर्फ 13 किलोमिटर के अंतर पर खामगाव है प्याज, फल, सबजियों के फसल में यह गाव पहले से ही आगे है खामगाव सिलेक्शन नाम से इस गाव के प्याज ने बरसों से गाव का नाम रोशन किया है इसी गाव के प्रयोग शिल किसान राजेंद्र और व्यापारी संतोष इन टोंग्रे भाईयों ने मेहनस से शरीफा की खेती की है राजेंद्र खुद पूरा दिन खेती करते है और संतोष व्यापार में मगन होते है दोनों भाईयों को पहले से ही खेत में जादा रस होने के कारण से वे नए नए प्रयोप करते रहते है अधुनिक पधती और नए तंत्रज्यान का इस्तेमाल करना यह उनकी खेती की विशेशता रही है ठोंमरे भाईयों का 20 एकर खेथे उसमें से बड़े पेमाने पर 10 एकर में शरीफा की पेड़ है पहले ठोंमरे भाईयों की अंगूर की खेती थी अंगुर की खेती में मजदुरों का खर्च जादा था प्रतियकर उत्पादन और मिलता हुआ दर उसका मेल बेटता नहीं था उसमें दो सल पहले बरसात और बड़े तुफान की वज़े से हाथ में आय हुए फसल का बहुत ही बड़ा नुकसान हुआ था उसमें से बाहर निकलना जरूरी था प्रतिकुल परिसिती से बाहर निकलने के लिए स्ताई उपाई जरूरी था और उसी वज़े से उन्होंने शरीफा की खेती का विचार किया पहले साल अंतर फसल के रूप में लिये हुए सोयाबिन का प्रती एकर तीन क्विंटल और चने का चार क्विंटल उत्पादन मिला उसमें से ही पहले साल का मुख्य उध्यान का जादा हुआ खर्च निकला उसमें से उर्वरक और जन्तुनाशक का खर्च कम लगा पहले साल पोधे और टपक के लिए सतर हजार का खर्चा किया गया जिसमें से हर एक व्रुक्ष से आज से नो किलो उत्पादन मिला इस साल पूरे दस एकर में चोतीस चन उत्पादन मिला शरीफा का बहार कम होने के कारण दर अच्छा मिला हैदराबाद मार्केट में उसका दर हर किलो को 125 से 180 रुपए मिला शरीफा के पैकिंग और ब्रैंडिंग के लिए खास ध्यान देने में आया है उसके लिए ठोमरे फार्म और नर्सरी के नाम से खास ब्रैंड तयार किया है दो चार और चरनक के चोटे और जरुरत के आनुसार 20 किलो वजन के बॉक्स पैकिंग के लिए उगलब्ध है बॉक्स संभालते वक्त खराब नहों इसलिए ध्यान देने में आया है शरीफा को दिल्ली, बंगलोर, हैदराबाद, पुने, मुंबई, अहमदाबाद सूरग में अच्छा मार्केट है किसानों को वर्दन रहे हुए यह शरीफा के पोधी नर्सरी में अच्छी क्वालिटी के तयार करके किसानों को देने में आते है जिनको यह शरीफा के पोधे चाहिए वे खामगाओ के ठोमरे फार्म हाउस को मुबैल नंबर इकैनवे सेनतालीस आठारा उनसाट उनसाट इस नंबर पर संपरक कीजिए